हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 14.2 Apple ने कर दिया रिलीज सभी iPhones के लिए। आप अगर स्टेबल वर्जन पे हो, अगर आप बेटा वर्जन पे हो, पब्लिक स्टेबल पे हो, पब्लिक बेटा पे हो, डेवलपर बेटा पे हो, सबके लिए iOS 14.2 जो है ये अवेलेबल है। आपको यहाँ पे अपडेट जो है, अगर आप स्टेबल वर्जन पे हो, पब्लिक वर्जन पे हो, तो यहाँ पे 1.12 जीबी के आसपास का मिलेगा। वहीं पे अगर आप बेटा वर्जन पे हो तो आपको तकरीबन चार से साढ़े चार जीबी का ये अपडेट मिलेगा। आइए देखते हैं इस अपडेट में क्या कुछ नया है और किस तरीके से आप इस अपडेट की मदद से जो लोग बेटा यूजर्स है, बेटा टेस्टर्स है, बेटा वर्जन चला रहे हैं, वो लोग स्टेबल वर्जन पे फाइनली जा सकते हैं बिना किसी टेंशन के, बिना किसी डेटा लॉस के। ये सारी बातें आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पे अपडेट के पहले जो अवेलेबल फ्री स्पेस था मेरे iPhone 12 के अंदर वो था 36.49 जीबी का, और यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर भी आप नीचे की तरफ जो है वो देख सकते हैं, जो कि था one dot zero zero dot zero three dash five. Update के बाद यहाँ पे मेरे iPhone 12 के अंदर जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो घटा नहीं है, स्लाइटली बढ़ा है, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। 36.97 जीबी का अवेलेबल फ्री स्पेस है और एक नया मोडेम फर्मवेयर भी यहाँ पे हमको नजर आ रहा है। तो नेटवर्क रिलेटेड कोई भी इश्यूज अगर आपको होंगे तो यहाँ पे इस अपडेट में Apple ने उसको सॉल्व करने की कोशिश किया है। तो अपडेट के अंदर नया क्या है पहले देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे 100 प्लस जो है नए इमोजीज Apple ने ऐड किया, तो अगर आप इमोजीज के शौकीन हैं तो ये चीज आपके लिए बेनिफिशियल होगी। अगली चीज जो यहाँ पे नई अपडेट की गई है वो है वॉलपेपर के अंदर कुछ नए ब्यूटीफुल वॉलपेपर। तो यहाँ पे टोटल 8 नए वॉलपेपर Apple ने ऐड किया है और लाइट और डार्क मोड दोनों पे ये वॉलपेपर सपोर्टेड है। तो बहुत अच्छे वॉलपेपर है, आप इनको चेकआउट जरूर कीजिए। अगला जो अपडेट आया दोस्तों वो मैग्नीफायर एप्लीकेशन जो आपके आईफोन में बिल्ट इन आता है उसके अंदर आया है, जहां पे अगर आपके पास iPhone 12 प्रो और 12 प्रो मैक्स है जिसके अंदर लाइडर स्कैनर आता है तो उसकी मदद से आप लोगों की हाइट भी डिटेक्ट कर सकते हैं। तो आपको कोई झूठ नहीं बोल पाएगा कि भाई मेरी हाइट जो है 6 फीट है, आप चेक कर सकते फट से बोल सकते हैं कि नहीं यार तेरी हाइट तो 5'10 ही है। अगली जो नई चीज यहाँ पे आई है दोस्तों वो iPhone 12 सीरीज के लिए है। आप जानते हैं iPhone 12 सीरीज के अंदर पीछे की तरफ मैगसेफ की एक्सेसरीज का सपोर्ट दिया हुआ है, तो इसके अंदर एक नया लेदर स्लीव का भी ऑप्शन है जो कि Apple बहुत ही जल्दी इंट्रोड्यूस करने वाला है मार्केट में। अगला जो नया फीचर Apple ने यहाँ पे ऐड किया है वो है airpods के लिए ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग। आप जानते हैं कि आपके आईफोन के लिए ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग है, तो यही चीज airpods के लिए भी। अभी मैं वेकेशन पे और गलती से मैं अपने airpods जो है घर भूल आया हूँ, वरना आपको दिखा दिया होता। पिछला जो iOS 14.2 का अपडेट वाला वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने वो चीज़ बताया है। तो आपको जस्ट अपने airpods कनेक्ट करना है, सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाना है आपको ब्लूटूथ के अंदर। ब्लूटूथ के अंदर जब आप अपने airpods के अंदर जाएंगे और airpods के अंदर जाके चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइज चार्जिंग का ऑप्शन देखने मिलेगा, जिसको आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। इसकी मदद से आप अपने airpods की बैटरी जो है उसको लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं, ज्यादा साल तक वो चलेंगे। अगला जो नया फीचर ऐड किया है दोस्तों वो Apple के एयर प्ले से रिलेटेड है। यहाँ पे आप जानते हैं ऊपर एयर प्ले है, तो उसमें नए कंट्रोल्स है होम में कंट्रोल करने के लिए, एंटरटेनमेंट को और स्ट्रीम करने के लिए थ्रू आउट योर होम। और अगला जो अपडेट आया है दोस्तों वो होम पॉड और होम पॉड मिनी के अंदर आया है, जहां पे होम पॉड और होम पॉड मिनी यूजर जो है इंटरकॉम फैसिलिटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी क्योंकि मैं जैसे आपको बताया घर पे नहीं हूँ, होटल में हूँ करंटली, तो यहाँ पे बस होम पॉड नहीं है आपको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए। लेकिन अगर आपके पास होम पॉड है या मिनी लेने का आप सोच रहे हो तो उसको इंटरकॉम फैसिलिटी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने घर में। अगला जो अपडेट आया है दोस्तों वो यहाँ पे आया है साउंड एंड हैप्टिक्स के अंदर हेडफोन नोटिफिकेशन नाम का अपडेट है। जब आप इसको ऑन रखेंगे तो आपको पिछले दिनों के अंदर अगर आपका हेडफोन लेवल बहुत ज़्यादा है, ऑडियो लेवल बहुत ज़्यादा है, जो कि आपके हियरिंग को लॉन्ग रन में इंपैक्ट कर सकता है, तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिसकी मदद से आपको पता चलेगा कि आप जो है बहुत ज़्यादा लाउड ऑडियो सुन रहे हो, जो कि लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकता है आपके हियरिंग को। तो इसको ऑन रखेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा कि आपकी हियरिंग लॉस जो है उसके चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि आप यहाँ पे हेडफोन का साउंड बहुत लाउड रख रहे हो। और दूसरी चीज़ यहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई है वो है रिड्यूस लाउड साउंड। ये पहले भी था। इसमें क्या होता है, ज़्यादा अगर ऑडियो लेवल रखते हो, साउंड लेवल बहुत ज़्यादा रखते हो, तो आपको यहाँ पे जो है ऑटोमेटिकली साउंड रिड्यूस कर दिया जाएगा आईफोन की तरफ से आपके airpods के ऊपर, जिसकी मदद से आपके कान जो है वो बचे रहेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों ये नए फीचर्स की बात होगी। अभी यहाँ पे फिक्स किया कुछ किया था Apple ने, बहुत मेजर फिक्सेस यहाँ पे किए हैं इस वाले अपडेट के अंदर। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है और मैं जरूर चाहूंगा कि अपडेट आप कीजिए। मैं क्यों बोल सकता हूँ ये अपडेट काफी इंपॉर्टेंट अच्छा है, क्योंकि मैं अपने iPhone 11 के ऊपर iOS 14.2 जो है काफी टाइम से चला रहा हूँ, ऑलमोस्ट 10 दिन हो चुके हैं उसको चलाते हुए, और बहुत अच्छा जो है ये वाला अपडेट है। तो यहाँ पे होम स्क्रीन के जो डॉक है उसके जो आइकन्स है वो कभी-कभी आउट ऑफ ऑर्डर होते थे, उसको वहां पे फिक्स कर दिया Apple ने। Camera का जो व्यू फाइंडर है वो ओपन करने पे कुछ डिवाइसेस के अंदर ब्लैक हो जाता था, इसको Apple ने फिक्स कर दिया है। लॉक स्क्रीन पे जो कीबोर्ड होता है जहां पे आप पासकोड एंटर करते हो, वहां पे पासकोड एंटर करने के टाइम पे कुछ मिस टचेस हो रहे थे, तो उसको भी Apple ने यहाँ पे फिक्स कर दिया है। रिमाइंडर्स का अगर आप इस्तेमाल करते हो दोस्तों, तो यहाँ पे रिमाइंडर सेट करने के टाइम पे टाइमिंग की गड़बड़ हो रही थी, जो कि एक बहुत ही मेजर बग था, तो यहाँ पे ये भी Apple ने यहाँ पे फिक्स कर दिया है। विजिट्स का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो यहाँ पे जो फोटो वाला रिलेटेड विजिट है उसके अंदर भी कभी-कभी जो है ब्लैक स्क्रीन हो जाती थी, ठीक से फोटोज नहीं दिखाता था, कॉन्टेंट ही नहीं दिखाता था, तो यहाँ पे उसको भी Apple ने कर दिया है फिक्स। नेक्स्ट आवर का जो प्रेसिपिटेशन यानी कि बारिश जो होने वाली है वो कितनी होने वाली है, क्या होने वाली है, इसमें भी गड़बड़ हो रही थी, तो वो भी Apple ने यहाँ पे फिक्स किया है। और अगर आप डिग्री सेल्सियस का इस्तेमाल करते हैं, जो कि इंडिया में हम लोग ज़्यादा करते हैं, बाहर यूएसए वगैरह में फ़ारेनहाइट का इस्तेमाल होता है, तो डिग्री सेल्सियस में जो है वहां पे डिस्प्ले करने में वेदर के अंदर भी गड़बड़ होती थी, तो यहाँ पे ये भी इशू सॉल्व हो गया है। अगला जो फिक्स यहाँ पे किया गया है दोस्तों वो है वॉइस मेमो से रिलेटेड, जहाँ पे वॉइस मेमो की रिकॉर्डिंग जो है इनकमिंग कॉल्स के टाइम पे इंटरप्ट हो जाती थी, लेकिन आप इनकमिंग कॉल्स को रिकॉर्ड अभी भी नहीं कर सकते हैं। अगला जो यहाँ पे फिक्स किया है वो है नेटफ्लिक्स वीडियो देखने के टाइम पे अगर आप नेटफ्लिक्स पे मूवी वगैरह देखते हो तो कभी कभी वहां पे जो है वीडियो का प्लेबैक रुक जाता था, ऑडियो चलते रहता था, तो ये भी इशू सॉल्व हो गया है। और वॉच का एप्लीकेशन अगर आप यूज करते हो अपने आईफोन के अंदर तो वॉच एप्लीकेशन भी अनएक्सपेक्टेडली क्लोज होता था, तो ये भी इशू सॉल्व हो गया है। इसके अलावा न्यूमरस पुराने जो बग्स थे वो Apple ने यहाँ पे फिक्स किया है, जिसमें वायरलेस चार्जिंग से रिलेटेड बग है और यहाँ पे जीपीएस से रिलेटेड भी बग्स जो है काफी सारे Apple ने यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अभी दोस्तों आ जाते हैं हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट बात के ऊपर, जो कि लाख रुपए की बात है, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो समझ लेना एकदम अच्छे से, कोई भी डिफिकल्ट काम नहीं है। यहाँ पे मेरे iPhone 11 में आप लोग जानते ही है कि बेटा वर्जन चल रहा है iOS 14.2 का, और यहाँ पे चल रहा है iPhone 12 के अंदर स्टेबल वर्जन। आपको जाना है अगर बेटा वर्जन से स्टेबल वर्जन पे, जो कि मैं रेकमेंड करता हूँ क्योंकि दोनों एक्जैक्टली सेम है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख रहे हैं तीन घंटा रिमेनिंग बता रहा है, ये एक स्क्रीनशॉट है, ठीक है। तो ऐसा मत बोलना कि यहाँ पे क्यों लिखा हुआ है कि तीन घंटा रिमेनिंग है, ये एक स्क्रीनशॉट है यहाँ पे फोटोज एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पे आपको क्या करना है, मैंने इसके अंदर जो है iOS 14.2 का golden master version already update किया है। अगर आपने नहीं किया, मैं किसके लिए बता रहा हूँ, ये बेटा टेस्टर के लिए बता रहा हूँ जो कि बेटा वर्जन पे चल रहा है। अगर आपने Golden Master वर्जन अपडेट नहीं किया है तो जाइए सेटिंग के अंदर जनरल में सॉफ्टवेयर अपडेट में जाइए और यहाँ से जो है Golden Master वर्जन आपको अपडेट करना है। Golden Master लिख के नहीं आएगा, सिर्फ iOS 14.2 टू लिख के आएगा। जब यहाँ पे आप चेक करेंगे और अपडेटेड दिखा रहा है आपको सॉफ्टवेयर सक्सेसफुली, या आपके फ़ोन के अंदर कोई भी अपडेट नहीं है, अप टू डेट दिखा रहा है यहाँ पे 14.2, तो आपको टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पे अपडेटेड नहीं दिखा रहा है या गलती से आपने प्रोफाइल डाउनलोड कर लिया है तो you have to make sure कि आपके पास प्रोफाइल जो है बेटा वर्जन का ये डाउनलोडेड है और इंस्टॉल्ड है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे फोन के अंदर कैसे करना है। आपने जब पहली बार बेटा वर्जन इंस्टॉल किया था उसी तरीके से आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेना है। अभी यहाँ से बेटा पे स्टेबल वर्जन पे कैसे जाना है, इससे ज़्यादा सिंपल कोई मेथड हो नहीं सकता। यहाँ पे देखिए iOS 14.2 ये बेटा वर्जन है, डेवलपर बेटा वर्जन है मेरे iPhone 12 के अंदर। और यहाँ पे मेरे iPhone 12 को अगर मैं नज़दीक लेके आता हूँ और यहाँ पे टैप करता हूँ बिल्ड नंबर पे, यहाँ पे आप देखेंगे तो इसके अंदर भी same exact same build number है। क्यों है? क्योंकि iOS 14.2 का जो बेटा वर्जन है और iOS 14.2 का जो स्टेबल वर्जन है वो एक्जैक्टली सेम है। इसमें एक रुपए का भी फर्क नहीं है, एक परसेंटेज का भी फर्क नहीं है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ जो है ये Golden Master वर्जन अपने आईफोन के ऊपर जिसके अंदर बेटा वर्जन चल रहा है 14.2 का, उसके अंदर डाउनलोड एंड इंस्टॉल करके रखना है। ये जो बेटा वर्जन है iOS 14.2 का, ये तकरीबन आपको जो Golden Master वर्जन है चार से साढ़े चार जीबी का पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर कंप्लीट सॉफ्टवेयर जो है वो री इंस्टॉल होता है। एक बार आपने ये वाला beta version download and install कर लिया, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली जाना है आपके आईफोन के सेटिंग के अंदर। सेटिंग में जाना है, जनरल में, जनरल में जाएंगे, सबसे नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा प्रोफाइल। प्रोफाइल पे यहाँ पे टैप कीजिए और यहाँ पे लिखा है रिमूव प्रोफाइल, तो आपको रिमूव प्रोफाइल कर देना है आपका पासकोड एंटर करके। एक बार आपने रिमूव प्रोफाइल कर दिया Golden Master वर्जन इंस्टॉल करने के बाद, उसके बाद जो भी अपडेट Apple के स्टेबल वर्जन पे आएंगे वही आपको यहाँ पे आपके फोन पे भी आएंगे, क्योंकि आपने ऑलरेडी स्टेबल वर्जन इंस्टॉल कर लिया है। इसमें एक रुपए का भी आपका डेटा लॉस नहीं होगा। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो, जिसमें मैंने आपको iOS 14.2 के सारे फीचर्स और सारे बग फिक्सेस तो बताया ही है, लेकिन उसी के साथ साथ ये भी बताया कि किस तरीके से आप स्टेबल वर्जन पे जा सकते हो डेवलपर बेटा या पब्लिक बेटा वर्जन से। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.